हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः इस न्यू वीडियो में। और यह वीडियो जो कार्यालय निदेशक प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर द्वारा यह सर्कुलर विज्ञप्ति जारी हुई है तीन मार्च 2022 को, जो कि राजस्थान प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय अध्यापक सीधी भर्ती 2021-22 के अंतर्गत जो गैर अनुसूचित क्षेत्र तथा अनुसूचित क्षेत्र में अध्यापक लेवल प्रथम या जो सामान्य शिक्षा या विशेष शिक्षा के पदों पर दस्तावेज सत्यापन या पात्रता जांच हेतु शॉर्ट लिस्टेड किए गए थे, उन अभ्यर्थियों के लिए सूचना है। अब उनके लिए हो सकता है कि दस्तावेज का ये पूरा प्रोसेस शुरू हो रहा है, तो इसके लिए न्यूज़ है। चलिए देखते हैं। इनका जो न्यूज़ है कि जैसे इसमें लिखा हुआ है कि राजस्थान प्राथमिक और राजस्थान प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय अध्यापक सीधी भर्ती 2021-22 के अंतर्गत अध्यापक लेवल प्रथम, जो कि सामान्य शिक्षा और विशेष शिक्षा क्योंकि दोनों पदों के लिए है, दोनों पदों पर सीधी भर्ती हेतु दिनांक 31/12/2021 को जारी विज्ञप्ति, यानी कि वो विज्ञप्ति जो पहली थी वो 31/12/2021 को जारी हुई थी, उसके तहत क्षेत्रवार वर्गवार विज्ञप्ति पदों की दो गुना अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन पात्रता जांच हेतु शॉर्ट लिस्टेड किया जाकर, यानी कि दो गुना जो शॉर्ट लिस्टेड कभी लिस्ट आई थी उसमें दो गुना विद्यार्थी थे। और ये सत्ताईस दो दो हज़ार बाईस को पदवार नामांकन सूची में दस्तावेज सत्यापन हेतु आवंटित जिला तथा पदवार वर्गवार कट ऑफ मार्क्स विभागीय website W W dot education dot Rajasthan dot G O V dot in elementary पर अपलोड की गई है। लेकिन अब यहाँ पर देखिए, अब ये जितने भी विद्यार्थी हैं जो ऊपर लिखा है जो दो गुना बुलाए गए हैं, तो उक्त अध्यापक सीधी भर्ती 2021-22 के अंतर्गत अध्यापक लेवल प्रथम सामान्य शिक्षा विशेष शिक्षा के वर्गवार विज्ञप्ति पदों की दो गुना शॉर्ट लिस्टेड किए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है। अब इनको सूचित किया जाता है, यानी कि सूचना दी जाती है कि वे दस्तावेज सत्यापन या पात्रता जांच हेतु विभागीय वेबसाइट पर जारी दिशा निर्देशों का अवलोकन करें, यानी ऑब्जर्वेशन करें पूरी तरीके से, उनको पाके कि आखिर किस तरीके से हम क्या-क्या दस्तावेज और कैसे अपलोड करें, किस तरीके रजिस्ट्रेशन करें। और उसकी जो वेबसाइट है वो H T T P P S Rajasthan Rajshala Darshan Rajshala Darpan sorry Rajshala Darpan dot N I C dot in oblique new posting oblique पर अनिवार्य रूप से रजिस्ट्रेशन करवाते हुए वांछित दस्तावेज अपलोड करें। यानी कि अब ये वेबसाइट होगी, इसमें आपको जाना होगा इंटरनेट पर या किसी ऐसी जगह पर जहाँ पर लोग इंटरनेट की दुकान ओपन किए हों। आजकल साइबर कैफ़े जो होते हैं वहाँ पर भी एक्टिविटीज़ इस तरीके की होती हैं। तो दस्तावेज सत्यापन या पात्रता जांच, यानी कि जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, उसकी जांच हेतु शॉर्ट लिस्टेड किए गए अभ्यर्थी उक्त पोर्टल पर दिनांक 5 मार्च 2022 से 10 मार्च 2022 तक रजिस्ट्रेशन एवं डॉक्यूमेंट अपलोड करना सुनिश्चित करें। ध्यान दीजिए, 5 मार्च 2022 से 10 मार्च 2022 तक, यानी कि सिर्फ 5 दिन का समय है, इसलिए लेट बिल्कुल ना करें। 5 तारीख को ही पहुंच जाएं, 6 को पहुंच जाएं, 7 को पहुंच जाएं, अंतिम दिन ना जाएं, क्योंकि वेबसाइट काम करना भी कभी-कभी बंद कर देती है। और संबंधित जिला शिक्षक, शिक्षा अधिकारी द्वारा दस्तावेज सत्यापन पात्रता जांच हेतु H T T P S Rajshala Darpan dot N I C dot in news new posting oblique portal पर स्थान एवं तिथि का निर्धारण किया जाएगा, जो संबंधित अभ्यर्थी की लॉगिन में प्रदर्शित होगा तथा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ईमेल पर सूचित किया जाएगा। इसलिए एक बात का यहाँ पर और ध्यान रखें, जो ईमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर है वो लापरवाही ना करें, वो एकदम पूरी तरीके से सही होना चाहिए। और अगर आपका अपडेट है तो उसको सूचित करें अधिकारी को या जो भी बोर्ड है। अतः शॉर्ट लिस्टेड किए गए सभी अभ्यर्थी शाला दर्पण पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर लॉगिन आईडी से लॉगिन कर दस्तावेज सत्यापन के साथ एवं तिथि के संबंध में अद्यतन स्थिति की जानकारी प्राप्त करते रहें। दस्तावेज सत्यापन में अनुपस्थित अभ्यर्थियों को अंतिम चयन सूची में शामिल नहीं किया जाएगा, जिसके लिए अभ्यर्थी स्वयं जिम्मेदार होंगे। इसलिए इस बात का जरूर ध्यान रखें कि समय से पाँच दिन का समय है, उस पाँच दिन में आपको सत्यापन करवाना है, वेरिफिकेशन करवाना है, जो कि ऑनलाइन प्रोसेस होगा। आप देख ही पा रहे हैं किस तरीके से यहाँ पर लिखा हुआ है कि 5 मार्च से 10 मार्च तक रजिस्ट्रेशन एवं Documents upload करना सुनिश्चित करें। इसके बाद फिर कोई दिक्कत होगी तो खुद जिम्मेदार होगा। तो ये मेन यहाँ पर था जो रीट पास किए हैं और जिनका शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं कैंडिडेट दो गुना, उनमें से ही छटनी होगी, प्रक्रिया होगी। हो सकता है कि अभी मेरिट भी बढ़े, तो ये चीज़ ध्यान रखें, ठीक है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। वीडियो दूसरों को भी फॉरवर्ड किया करिए, ऐसी जानकारी आपको मिलते रहेगी। और स्पेशल एजुकेशन में यहाँ आपको सब कुछ मिलता है, प्ले लिस्ट में जाइए और देखिए। थैंक यू सो मच, जय हिंद।